हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल TradingBULL में। और चैनल पर अगर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ऐसी शानदार video लेके आता रहता हूं। और आज संडे है तो मैंने सोचा कि कुछ अलग हटके video बना देता हूं। और आज portfolio के रिगार्डिंग आपको बताऊंगा कैसे आप एक लाख के portfolio को मैनेज कर सकते हैं, कौन-कौन से स्टॉक रख सकते हैं और कितने स्टॉक रख सकते हैं एक लाख के portfolio में। और ये portfolio सीरीज की मेरी पहली video है, आगे और ऐसी video मैं बनाऊंगा कि किस तरीके से आपको portfolio को मैनेजमेंट करना है अपने portfolio को। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं एक लाख के portfolio की। तो एक लाख के जो portfolio है, जो ideal portfolio, उसमें आप कितने स्टॉक रख सकते हैं उसकी बात करेंगे। तो आप भाई पाँच से दस स्टॉक के बीच में रख सकते हैं। ऐसा नहीं कि एक ही स्टॉक में एक लाख रुपए लगा दिए, चाहे कितना भी अच्छा स्टॉक हो, आपको पता नहीं नियर फ्यूचर में क्या होगा, हो सकता है कि भाई वो जीरो हो जाए। और इसीलिए भाई आपको डिवाइड करके पैसे रखने हैं तीन चार सेक्टरों में, पाँच सेक्टरों में, जिससे कि भाई अगर एक स्टॉक लगाड़ भी हो जाए, बेकार भी हो जाए, तो आपके पैसे सेफ रहेंगे और आपके रिटर्न भी अच्छे रहेंगे। एक स्टॉक के ख़राब हो जाने से आपके रिटर्न पे ज़्यादा कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो इसीलिए भाई portfolio बनाते समय इन चीज़ों का ध्यान रखा जाता है। और जो portfolio के लिए भाई सबसे पहले तो आपको ज़रूरी है कोर कोर portfolio के लिए स्टॉक चुनना। तो कोर portfolio के लिए आपको तीन चार सेक्टर हैं, उनको चूज़ करना पड़ेगा कोर portfolio के लिए। और उसमें सबसे पहला जो सेक्टर है वो है भाई एफएमसीजी सेक्टर। और एफएमसीजी सेक्टर में अगर भाई आप टोटल पाँच स्टॉक खरीद रहे हैं एक लाख रुपए में, तो आप भाई बीस हज़ार रुपये इसमें पार्क कर सकते हैं। और इसमें जो स्टॉक हैं भाई, स्टॉक इसका लीडर है एफएमसीजी का हिंदुस्तान यूनिलीवर, नेस्ले, ब्रिटानिया, डाबर और टाटा कंज्यूमर, ये अच्छे स्टॉक हैं एफएमसीजी के। तो इनमें से आप कोई भी कंसीडर कर सकते हैं। ऐसा नहीं अभी खरीद ले भाई, जब वैल्यू आती है, जब मैं video बनाता हूँ सस्ते दाम पे आते हैं, तब आप इसको खरीद सकते हैं इनमें से किसी को भी अपने portfolio में रखने के लिए। उसके बाद आता है बैंक का नंबर, और ये भी भाई कोर portfolio के स्टॉक होते हैं बैंक वाले। और इसमें बैंकों में अगर बात करें तो आप H D F C bank, Kotak bank, I C I C I bank, और अगर मिड कैप बैंक में बात करेंगे तो सिटी यूनियन बैंक में से किसी को भी रख सकते हैं। मुझे चारों पसंद है और चारों में से किसी को भी रख सकते हैं। और H D F C bank इस सेक्टर का लीडर है, तो आप लीडर के साथ भी जा सकते हैं। किसी दिन गिरावट आई तो भाई इसको खरीद सकते हैं। तेरह सौ सत्तर अस्सी के आसपास मैंने इसको भी बताया था बाइंग लेवल इसका, और अभी ज़्यादा भागाव भी नहीं है ये। और अगर एफएमसीजी में बात करूँ तो ब्रिटानिया अभी अभी बाइंग लेवल के आसपास चल रहा है चौंतीस सौ के आसपास, तो चौंतीस सौ के आसपास इसको भी कंसीडर कर सकते हैं। उसके बाद आता है भाई एनबीएफसी, हाउसिंग फाइनेंस और लाइफ इंश्योरेंस वाली कंपनियों का नंबर, तो इसमें भाई आप कंसीडर कर सकते हैं। आ, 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 कोई सी भी कंपनी, सारी अच्छी कंपनी है, बजाज फाइनेंस, बजाज फिनसर्व, लेकिन ये दोनों बहुत भागी हुई हैं, तो करेक्शन पे इनको खरीदना है।
H D F C H D F C भी अभी बाइंग का मौका दिया था। H D F C life अभी पका पकाया खड़ा हुआ है और मुथूट फाइनेंस भी अभी थोड़े दिनों पहले 1150 के आसपास पका पकाया खड़ा हुआ था, तो अभी भाग गया है, 1200 के समथिंग चला गया है। तो मौके मिलते रहते हैं, तो आप अपने हिसाब से खरीद सकते हैं। बीस हज़ार रुपये आपने एफ एम सी जी में पार कर दिए, बीस हज़ार आपने बैंक में कर दिए, बीस हज़ार आपने एन बी एफ सी में कर दिए और उसके बाद आप आई टी सेक्टर का एक स्टॉक और, और खरीद सकते हैं कोर Portfolio के लिए। और जो मेरे पसंदीदा स्टॉक हैं वो है भाई T C S, Infosys, H C L tech, और जिसमें से एच सी एल टेक भाई अभी पका पकाया चल रहा है नौ सौ रुपये के आसपास, मैंने कई बार बताया कि आप खरीद सकते हैं। और अब उसके बाद करेंगे बीस हज़ार इसमें पार करने के बाद आपके पास बचे बीस हज़ार रुपये, तो उसके बाद आप अदर स्टॉक की तरफ देख सकते हैं और अदर स्टॉक काफ़ी हैं। आप अगर फुटवेयर सेक्टर में जाएंगे तो रिलैक्सो है और बाटा है। पेंट सेक्टर में जाएंगे तो भाई एशियन पेंट है, बर्जर पेंट है। और अगर और अदर स्टॉक में जाएंगे तो डिक्सन है, इंडिया मार्ट है, डी मार्ट है, रूट मोबाइल है, आरती इंडस्ट्री केमिकल सेक्टर का आ गया, दीपक नाइट्राइट केमिकल का आ गया, एफ एल इंडिया आ गया, नौकरी एबट आ गया फार्मा सेक्टर का, सिप्ला आ गया फार्मा का, Divi's lab, Alkem lab, Laurus lab, Glenmark, ये सब भाई फार्मा के हैं। आईजीएल आप खरीद सकते हैं गैस सेक्टर का, वोल्टास आ गया, हैवेल्स आ गया, एस्ट्रल हो गया, तो काफ़ी अच्छे अच्छे स्टॉक हैं, इनमें से आप चूज़ कर सकते हैं। पॉलीकैब हो गया, तो इनमें से आप चूज कर सकते हैं। अदर्स स्टॉक में के हिसाब से इसमें या तो दो स्टॉक खरीद सकते हैं, उनमें दस दस हज़ार पार कर सकते हैं, और ये आपकी स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग है। और ये भाई कोर Portfolio के स्टॉक हो जाएंगे, इनको तो भाई छेड़ना ही नहीं है। और अगर आप दस स्टॉक रखते हैं अपने आ, Portfolio, Portfolio में एक लाख के, तो आपको क्या करना है, दस हज़ार भाई एफ एम सी जी में पार करना है, दस हज़ार बैंक में पार करना है, और भाई दस हज़ार एन बी एफ सी में पार करना है, और दस हज़ार आई टी सेक्टर में। टोटल आपके चालीस हज़ार कोर Portfolio में पार्क हो गए। और उसके बाद भाई साठ हज़ार रुपये में दस दस हज़ार के छः स्टॉक आप इनमें से कोई सा भी कंसीडर कर सकते हैं, चाहे भाई फुटवेयर सेक्टर के, चाहे भाई किसी भी सेक्टर के, ये काफ़ी शानदार स्टॉक है सब। तो इनमें से भाई छः स्टॉक दस दस हज़ार पार कर सकते हैं, तो ये आपका एक ideal portfolio बन जाएगा दस स्टॉक का। और जो मैंने शुरू में बताया था वो बताया था पाँच स्टॉक का, तो एक लाख के Portfolio में आप मैक्सिमम दस स्टॉक रख सकते हैं और मिनिमम पाँच स्टॉक रख सकते हैं, और ये होता है एक ideal portfolio. और बाकी भाई एक ideal portfolio मैं और बनाऊंगा पाँच लाख रुपए का और उसके बाद दस लाख रुपए का, कि किस तरीके से मैनेज कर सकते हैं उस Portfolio को। तो उसके लिए भाई आगे नेक्स्ट सीरीज में बताऊंगा। उससे पहले भाई video को इसको ज़रूर लाइक कर देना और इसको शेयर भी कर देना अपने दोस्तों के साथ में, और बाकी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लो। और जय हिंद दोस्तों।